हेलो Friends, आपका मेरे चैनल shilpaskitchenandrecipes में स्वागत है। आज हम बनाएंगे नए तरीके से हरे प्याज़ का पराठा। हरे प्याज़ का पराठा खाना सबको नहीं पसंद होता है। इसका हम ज़्यादातर चाइनीज़ फूड में गार्निशिंग के लिए यूज़ करते हैं या फिर इसका सब्ज़ी बनाते हैं। अगर आप इस तरीके से हरे प्याज़ का पराठा बनाकर खाएंगे तो यकीन मानिए ये आपका फेवरेट हो जाएगा। तो फिर चलिए बिना किसी देरी के हरे प्याज़ का पराठा बनाना शुरू करते हैं। हरे प्याज़ का पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम डो तैयार कर लेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक मिक्सिंग बाउल में डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है। इसमें हम एक छोटा चम्मच रिफाइंड ऑयल, स्वाद के अनुसार नमक और आधी छोटी चम्मच अजवाइन इस तरीके से हाथों से थोड़ा मसलते हुए डालेंगे। सारी चीज़ों को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बीचों बीच थोड़ा सा जगह बना लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और एक नरम सा आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। पराठा बनाने के लिए आटा हमें नरम ही लगाना है, इससे बेलते समय स्टफिंग बाहर नहीं आएगा। आटा लगाकर मैंने डो तैयार कर लिया है और आप देख सकते हैं आटा ऐसे ही सॉफ्ट होना चाहिए। अब इसे ढक देंगे और पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे। तब तक हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। एक कढ़ाई लेंगे और इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा इसमें चुटकी भर हींग, आधी छोटी चम्मच जीरा ऐड करेंगे। जीरा को अच्छे से चटकने देंगे। अब इसमें चार से पाँच बारीक कटे हुए लहसुन की कलियां और आधे इंच अदरक डाल देंगे। बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। सारी चीज़ों को चलाते हुए थोड़ी देर के लिए हम फ्राई कर लेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए। अब इसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे। प्याज के पत्ते के साथ जो प्याज रहता है मैंने यहाँ पे वही प्याज लिया है और प्याज को हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज को मैंने फ्राई कर लिया है और प्याज का कलर जो है वो हल्का सा पहले से चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज के पत्ते डाल देंगे। मैंने यहाँ पे दो सौ ग्राम के करीब हरा प्याज लिया है। स्वाद के अनुसार नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधे छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर डाल देंगे। इससे पराठे बहुत ही चटपटी और टेस्टी बनती है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। प्याज के पत्ते को पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी ये पक जाता है।
अब इसमें बाइंडिंग के लिए मैश किया हुआ आलू डाल देंगे। मैंने यहाँ पे तीन छोटे साइज़ का आलू लिया है और खूब सारा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया के पत्ते डाल देंगे। बस अब सारी चीज़ों को चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पराठा के लिए स्टफिंग बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे। ठंडा हो जाने के बाद मैंने स्टफिंग का छोटे छोटे बॉल्स तैयार कर लिया है। इससे पराठे बनाने में आसानी हो जाएगी। आटा को रेस्ट करते हुए पंद्रह मिनट हो गया है और आटा अच्छे से बिल्कुल तैयार भी है। अब हम इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और घुमाते हुए इस तरीके से सारी लोइयाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम इसमें से आटे का एक लोई लेंगे और हाथों से घुमाते हुए गोल कर लेंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे और लोई को सूखे आटे में थोड़ा सा डस्ट कर लेंगे। अब इसे थोड़ा सा हम बेलेंगे। थोड़ा सा बेलने के बाद हल्का सा इस तरीके से दबाते हुए हम कटोरी का शेप दे देंगे। अब इसमें हम स्टफिंग डाल देंगे और इस तरीके से फोल्ड करते हुए स्टफिंग को अच्छे से बंद कर देंगे। और स्टफिंग को बंद करने के बाद इसमें से जो एक्स्ट्रा आटा निकल रहा है उसे हम निकाल देंगे और इसे हल्का सा प्रेस करेंगे। इसके ऊपर वापस से सूखा आटा डालेंगे और इसे सूखे आटे में अच्छे से डस्ट कर लेंगे। इसे हल्के हाथों प्रेस करते हुए थोड़ा सा फैला देंगे ताकि अंदर से स्टफिंग थोड़ा अच्छे से स्प्रेड हो जाए। उसके बाद इसे हम हल्के हाथों इस तरीके से बेल लेंगे। पराठे को ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा, मीडियम थिकनेस में बेल कर तैयार कर लेना है। पराठे को बेलने के बाद इसमें जो आटा लगा हुआ है इसे हम रब करके निकाल लेंगे। उसके बाद पराठे को अब हम गरम तवे पे डालेंगे और मीडियम फ्लेम पे पराठे को एक साइड से सेकने देंगे। और जब पराठे के ऊपर थोड़ा-थोड़ा बबल्स दिखने लगे, पराठे को हम पलट देंगे और पराठे को दूसरे साइड से सेकने देंगे। अब इसके ऊपर थोड़ा सा घी डालेंगे और घी को पराठे में अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। पराठे को पलट देंगे और दूसरे साइड से भी हम घी लगा लेंगे। अगर आपको पराठे में घी नहीं पसंद है तो आप इसके बदले बटर या फिर ऑयल भी ले सकते हैं। पराठे में घी लगाते ही आप देख सकते हैं पराठे कितने अच्छे से फूलने लगे हैं। इसे हम पलट देंगे और इसे हल्के हाथों प्रेस करते हुए पराठे को अच्छे से सेक लेंगे। और बहुत ही स्वादिष्ट हरे प्याज का पराठा बिल्कुल तैयार है। इसे हम गर्मा-गर्म सर्व कर लेंगे। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाले हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।